नमस्कार, TRAINS AND TRAVEL में आपका PuranpurStation से बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में नज़र डालेंगे हम जो PuranpurStation है उसके आसपास जो ट्रैक वर्क हुआ है, क्या प्रगति हुई है अभी तक कार्यों में। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से ट्रैक को तैयार कर लिया गया है। ये PuranpurStation का आउटर है और अभी हम आपको PuranpurStation की दिशा में लेकर के आगे चल रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ट्रैक है वो तैयार कर लिया गया है। कंक्रीट के जो स्लीपर्स बिछाए गए हैं उन पर रेल्स को पेंड्रॉल क्लिप्स लगा करके बांध लिया गया है। ट्रैक यहाँ पर तैयार है ऑलमोस्ट, ये आपको दिख रहा होगा। अभी हालाँकि इसमें बैलास्ट और फिल किया जाएगा। काफ़ी खाली जगह आपको स्लीपर्स के बीच में दिखाई दे रही होगी। तो फिलहाल एक ट्रैक की शेप निकल करके अब सामने आ गई है और शाहगढ़ की दिशा में भी ट्रैक बिछा लिया गया है यहाँ से काफ़ी दूर तक, और उसको फाइनल किया जा रहा है धीरे धीरे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से कंस्ट्रक्शन का जो मटेरियल है ट्रैक के किनारे आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए ट्रैक को अभी रेल्स पे किनारे जो रेल्स रखी हुई हैं इनको यहाँ पर अभी पेंड्रॉल क्लिप्स पर बांधा जाएगा इस दिशा में। तो ये कार्य यहाँ पर अभी बचा है देखिए, और धीरे धीरे ट्रैक तैयार हो रहा है पूरा। मशीनें यहाँ पर देखिए सब अर्थ मूविंग मशीन जो हमारी होती हैं यहाँ पर सब लगी हुई हैं। और PuranpurStation के दोनों ही दिशाओं में, मैलानी की दिशा में भी और शाहगढ़ की दिशा में जो ट्रैक वर्क है उसको पूरा किया जा रहा है। आजकल तेज़ी के साथ कार्य हो रहा है, कार्यों में बहुत तेज़ी आ गई है, ये एक अच्छी बात है। और जल्दी ही उम्मीद की जा रही है कि जब ये ट्रैक पूरा तैयार हो जाएगा तो उसके बाद जल्द से जल्द फिर ट्रैक पैकिंग मशीन अपना कार्य शुरू करेगी। और जैसा आप सब जानते हैं कि यहाँ पर जो ये ट्रैक है मैलानी के आगे पैकेज तीन हमारा इज्जत नगर मंडल में जो आता है, यहाँ पर डिले जो है विलंब इस कारण से हुआ कि बहुत जगह जो अंडरपास और लेवल क्रॉसिंग थी उसको लेकर के काफ़ी धरने प्रदर्शन हुए। पूर्व के वीडियो में हमने आपको इंटरव्यू भी दिखाया बहुत से किसानों का, बहुत से नेताओं का जो जनप्रतिनिधि थे वहाँ के लोकल्स जो इत्तेफाक नहीं रख रहे थे कि यहाँ पर अंडरपास बने, उसके चलते जो ट्रैक वर्क है वो बहुत डिले हुआ। उसके चक्कर में जो ट्रैक पैकिंग मशीन अब तक शायद कार्य कर चुकी होती, ये सारे कार्य बहुत डिले हो गए, बहुत पेंडिंग हो गया इन सारी चीज़ों में। इसके मद्देनज़र तो देरी जो हो रही है पैकेज तीन में वो यही हो रही है क्योंकि मसले जो है जगह जगह फंस जाते हैं।
और जब ट्रैक जुड़ नहीं पाता है, लेवल क्रॉसिंग को छोड़ दिया जा रहा है, कहीं पर अंडरपास के चक्कर में रुका हुआ है, और जब अंडरपास की खुदाई होती है तो यहाँ पर जो वाटर लेवल है वो बहुत ही लो है, बहुत ही पास है यहाँ पर पानी। जैसे ही आप खोदेंगे तो 10 फीट 11 फीट पे बहुत पानी मिल जाता है, तो उस चक्कर में फिर कई दिन लग जाते हैं ठेकेदार के पानी निकालने में, तो कॉस्टिंग भी उसकी बैठ रही है, साथ ही साथ वो सुटेबल नहीं हो पा रहा है। बहरहाल यहाँ पर आप देखिए ट्रैक का जो कार्य है पूरनपुर स्टेशन के तरफ अब हम लोग चल रहे हैं धीरे धीरे, कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि क्लिप्स यहाँ पर लगा लिए गए हैं, ट्रैक को यहाँ पर बांध लिया गया है। और अभी आगे आपने देखा किस प्रकार से देखिए जंक्शन बॉक्सेस यहाँ पर अभी पेंट होने बाकी हैं, इस पर नंबरिंग की जाएगी। तो यहाँ पर जंक्शन बॉक्सेस तैयार कर लिए गए हैं। और यहाँ से आप देखिए बैलास्ट कुछ ज़्यादा भरा हुआ दिख रहा होगा आपको। अब हम आ गए इधर प्लेटफॉर्म के ऊपर, प्लेटफॉर्म नंबर एक पर, और यहाँ से आपको हम दिखाएंगे व्यू किस प्रकार से फ्लोरिंग का काम यहाँ पर देखिए काफ़ी कर लिया गया है, लाइट्स वगैरह लगा ली गई हैं। Puranpur Station पे सामने मैलानी जंक्शन की दिशा है और ट्रैक यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से जो ट्रैक का कार्य है वो काफ़ी हद तक ट्रैक वर्क यहाँ पर कर लिया गया है। स्टेशन के ऊपर पहले से बैलास्ट वगैरह अधिक आपको दिख रहा होगा, भर लिया गया है। तो कार्यों में तेज़ी आ रही है, धीरे धीरे कोशिश की जा रही है कि अप्रैल मई तक ये जो कार्य हैं पूरे हो जाएं और हम उम्मीद यही करेंगे कि अब कोई धरना प्रदर्शन ना हो और जो भी अंडरपास या लेवल क्रॉसिंग को लेकर के जो मसले हैं वो आर वी एन एल और जो वहाँ के लोकल नेता हैं या लोकल जो फार्मर्स हैं उनको सुलझाएं जल्द से जल्द और कार्य को तेज़ रफ्तार से पूरा करें, क्योंकि पैकेज तीन बहुत ज़्यादा डिले हो गया है। इसकी कॉस्टिंग भी मुझे लगता है बहुत ऊपर चली गई होगी। जब ये प्रोजेक्ट दिया गया था, अवार्ड हुआ था, तब के समय से आज तक जो कार्य हुए हैं, जब पैकेज वन और पैकेज टू चल रहा था उसी के साथ पैकेज तीन भी शुरू करना चाहिए था ताकि पूरी रेल लाइन जल्द से जल्द लिंक हो जाती और कम से कम अगर माला का एनओसी का मसला है तो कम से कम शाहगढ़ तक तो रेल संचालन शुरू हो जाना चाहिए था। तो बहुत ज़्यादा डिले है कार्यों में। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्ट्रक्चर है शेल्टर का वो खड़ा हो गया है, छत डाली जानी बाकी है और नीचे यहाँ पर टाइल्स लगाए जा रहे हैं, कुछ लंबे लंबे आपको दिख रहे होंगे, कुछ ग्रेनाइट के टाइल्स हैं ये जो लगाए जा रहे हैं। यहाँ पर कुछ फिनिशिंग की जा रही है और शेल्टर वर्क यहाँ पर ऊपर जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है उसका पिलर्स लगा करके वो खड़ा हो गया है Puranpur Station पे। और यहाँ पे फ्लोरिंग जो है इस जगह मुझे लगता है कोटा स्टोन टाइल्स लगाए जाएंगे, तो इसके लिए इतना सा यहाँ पर थोड़ा सा जो फ्लोरिंग का एरिया है वो बचा हुआ है। और इधर जो बिल्डिंग है आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो ये थोड़ा सा इसको ब्यूटिफिकेशन आप कह सकते हैं, थोड़ा सा सौंदर्यीकरण प्लेटफॉर्म का, ताकि खूबसूरत नज़र आए। तो शेल्टर के नीचे टाइल्स लगाए जा रहे हैं। बाहर से देखिए Puranpur Station की जो बिल्डिंग है उसका दृश्य हम आपको दिखा रहे हैं। बाहर का जो एरिया है यहाँ पर गाड़ियाँ वगैरह आ रही हैं आजकल, जैसे सामान आ रहा है और कंस्ट्रक्शन जो है वो फुल स्विंग में है, तेज़ी में है, रफ्तार पकड़ ली है।
तो कार्यों में तो तेज़ी है और उम्मीद यही की जा रही है कि कम से कम अप्रैल मई तक ये सेक्शन किसी तरह पूरा हो और उसके बाद जल्द से जल्द सी आर एस कराया जाए, क्योंकि अभी भी जो ट्रैक वर्क है, सिग्नल वर्क काफ़ी हद तक हो चुका है। ये टिकट विंडोज़ PuranpurStation की यहाँ पर अभी ये सारी चीज़ें पेंट होंगी दोबारा से जब सेक्शन का शुभारंभ होगा इस रेलखंड का, तो सारी पुताई वगैरह सब साफ़ सफाई दोबारा से होगी। अभी मेंटेनेंस इसकी प्रॉपर अभी आप देख रहे हैं सब पूर्व की भांति ही आपको यहाँ पर नज़र आ रहा होगा बिल्डिंग का जो लुक है। और बच्चे यहाँ पर खेल रहे हैं बैडमिंटन। तो स्टेशन का पूरनपुर का जो नज़ारा है, पूरा व्यू एक हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर देखिए आप किस प्रकार से फ्लोरिंग का जो कार्य किया जा रहा है शेल्टर के पास। ये बिल्डिंग वगैरह भी सब पेंट होगी फाइनल, जब शेल्टर लग जाएगा, छत लगा ली जाएगी, उसके बाद ये पूरी बिल्डिंग पे पुट्टी होगी और पूरा पेंट होगा। ये पुरानी मीटर गेज की टाइम की बिल्डिंग है ये, जिस पे दिशा के साथ साथ जो किलोमीटर्स होते हैं दोनों ही तरफ के लिखे हुए हैं स्टेशंस के। और यहाँ पर आप देखिए वर्कर लगे हुए हैं। शेल्टर के नीचे आजकल कार्य चल रहा है PuranpurStation पे, और यहाँ पर पट्टी लगा रखी है ताकि लोग इधर ना जाएं कोई भी। तो कार्यों में तेज़ी है, फ्लोरिंग का जो कार्य है वो बहुत तेज़ी से हो रहा है। सामने जो पैदल पुल है आप देख सकते हैं, पूर्व में भी मैंने आपको बताया था काफ़ी लंबा पैदल पुल बनाया गया है। ये देखिए इधर आ गए हम लोग प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन की तरफ दिशा में लाइट्स वगैरह लग चुकी हैं। देखिए ब्रिक वर्क कितना सारा यहाँ पे गुम्मा ढेर है, ईंटा जो है, और पेयजल व्यवस्था भी की जाएगी। इसमें अभी देखिए नल लगने बाकी हैं, उनको जोड़ा जाएगा, फिर कनेक्ट किया जाएगा। ग्रेनाइट लगा लिया गया, पत्थर जो टाइल होता है वो लगा लिया गया है, लेकिन अभी कनेक्टिविटी इसकी जो है कनेक्शन नल का वो दिया जाएगा। और यहाँ पर PuranpurStation पर आप देख सकते हैं जो पैदल पुल है वो माल गोदाम के बाहर उतारा जाएगा, जैसे आप पहले भी मैंने आपको बताया था इस चीज़ को। और माल गोदाम साइड भी जो प्लेटफॉर्म है लोडिंग अनलोडिंग के लिए वो पक्का पूरा तैयार हो गया है, कंप्लीट है। सामने की बिल्डिंग का भी अब ढोला खुल जाएगा और उसमें भी अब प्लास्टर और पुताई वगैरह होगी। और जो शेल्टर का काम है ऊपर लगाने का छत, यहाँ पर भी दो नंबर प्लेटफॉर्म से जो आगे इधर तीन नंबर से फिर देखिए पैदल पुल जा रहा है, इसको भी अब फिनिशिंग की जाएगी, इसकी भी अब कार्य चलेगा तेज़ी से। और फ्लोरिंग का यहाँ पर देखिए कितना सारा स्ट्रक्चर जो भी बनाया जाएगा शेल्टर, उसका यहाँ पर सामान देखिए ढेर है। और क्रेन की मदद से इसको ये देखिए जो फाउंडेशन है तैयार है, इस पर खड़ा करके जो स्ट्रक्चर होता है फिर छत लगाने का काम होगा। तो शेल्टर यहाँ पर भी लगाया जाएगा। उसके बाद जो नीचे भी ये स्पेस छूट गई है यहाँ पर भी ग्रेनाइट या कोटा स्टोन जो है वो लगाए जाएंगे। और इधर से आप देख सकते हैं जो ट्रैक वर्क है, ट्रैक वर्क यहाँ स्टेशन के ऊपर प्लेटफॉर्म पर तो काफ़ी पहले काफ़ी हद तक कर लिया गया था इस दिशा में, तो इसमें तो कोई ज़्यादा प्रोग्रेस की वाली बात नहीं आती है। लेकिन यहाँ पर Puranpur station पे दोनों ही दिशाओं में ओवरऑल जो ट्रैक वर्क है उसमें तेज़ी है। सामने देखिए जो माल गोदाम का ऑफिस तैयार होगा बिल्डिंग, उसका ढोला खुल गया है अब और वो भी अभी प्लास्टर वगैरह होगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं सामने इधर फिर शाहगढ़ की दिशा हो जाएगी। स्टेशन पर कार्यों में तेज़ी आई है, ये एक चीज़ है। PuranpurStation के जो कार्य हो रहे हैं उसमें भी तेज़ी आई है और बाकी का भी अपडेट्स हम आपको जल्दी ही मंगाने की कोशिश करेंगे आप तक पहुंचाने की, कि ट्रैक वर्क जो है वो कुरैया की दिशा में, दूधिया खुर्द की दिशा में कितना हुआ है उसको भी हम बहुत जल्द आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।